स्टूडेंट्स, आज हम डिस्कस कर रहे हैं एक्सरसाइज 2.3। फर्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, find one by four of first part है one by four, B part आपके पास three by five and C part में है फोर बाई थ्री। तो हमें इन थ्री पार्ट्स के अंदर इन सभी नंबर्स का वन बाई फोर निकालना है इसमें। तो हम वो क्या करेंगे, one by four of one by four, first part जो आपके पास है उसको सोल्व करते हैं हम सबसे पहले। ये पार्ट फर्स्ट है, यहाँ सोल्व करते हैं। क्या करना है हमें, वन बाई फोर ऑफ के प्लेस पर हमें मल्टीप्लाई का साइन यूज करना है सिर्फ, किसके साथ, वन बाई फोर के साथ। तो आपके पास आंसर क्या आएगा, न्यूमरेटर को जब हम मल्टीप्लाई करेंगे न्यूमरेटर से तो वन और फोर को फोर से करेंगे सिक्सटीन, तो ये आपके पास इसका आंसर होगा। यही प्रोसेस हमने इस कंप्लीट क्वेश्चन फर्स्ट पार्ट में भी और सेकंड पार्ट में भी आपको यूज करनी है। फर्स्ट पार्ट का जैसे ए पार्ट आपके पास कंप्लीट हो चुका है, वन बाई सिक्सटीन इसका आंसर आया। ऐसे ही सेम जब हम इसका सेकंड पार्ट करेंगे, अगर थ्री बाई फाइव का अगर हमें वन बाई फोर पार्ट करना है तो one by four multiply three by five, तो थ्री को वन से मल्टीप्लाई करेंगे कितना आएगा, थ्री आएगा, और फोर को फाइव से करेंगे कितना आएगा, ट्वेंटी आएगा। तो ये इसका आंसर हो जाएगा आपके पास। सी पार्ट के अंदर हमें क्या यूज करना है इसमें, सी पार्ट में जब हमारे पास है one by four multiply four by three, ये आपके पास है। तो हम क्या करेंगे, वन को फोर से मल्टीप्लाई करेंगे फोर, फोर को थ्री से करेंगे कितना आएगा आपके पास ये ट्वेल्व। तो फोर से कैंसिल आउट करो, ये वन पे और ये थ्री पे, तो इसका आंसर कितना आएगा आपके पास वन बाई थ्री। ये इसका आंसर होगा क्वेश्चन नंबर फर्स्ट के सी पार्ट का। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट के आपने फर्स्ट पार्ट कंप्लीट कर लिया, तो सेकंड पार्ट बिल्कुल सेम इसी प्रोसेस से आपने ये सोल्व करना है। तो यहाँ पर हमारे पास क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आपका ये कंप्लीट होता है। हम क्वेश्चन नंबर सेकंड करते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड के अंदर से हमें क्या करना है, multiply and reduce to lowest form. हमें सबसे पहले स्टेटमेंट में को समझना है कि multiply and reduce to lowest form. इन जो नंबर आपको दिखाई दे रहे होंगे इनको हमें मल्टीप्लाई भी करना है और उस रिजल्ट, उस रिजल्ट को हमें क्या करना है, लोएस्ट फॉर्म के अंदर कन्वर्ट करना है। अब लोएस्ट फॉर्म क्या होती है हमारे पास, जो वर्ड हमारे पास स्टेटमेंट में गिवन है ये लोएस्ट फॉर्म। लोएस्ट फॉर्म क्या होगी कि जब हमारे पास जो भी आंसर आएगा उसके अंदर फर्दर डिवीजन ना हो। लोएस्ट फॉर्म के अंदर जो भी दो नंबर अगर आपके पास जैसे थ्री बाई टू आया तो इसको हम फर्दर डिवाइड नहीं कर सकते, तो ये हमारे पास थ्री बाई टू रहेगा या मिक्स फ्रैक्शन में हमारे पास इसका सोल्यूशन आएगा। लेकिन अगर हमारे पास यही नंबर फोर बाई एट आता तो हम इसको फर्दर डिवाइड कर सकते हैं वन बाई टू आंसर लिखने, तब हमारे पास इस नंबर को हम बोलेंगे इसका लोएस्ट फॉर्म है किसकी, फोर बाई एट की। तो लोएस्ट फॉर्म का कंसेप्ट आप समझ चुके होंगे यहाँ पर। तो अब हम इसका क्वेश्चन को सोल्व करते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड का जो फर्स्ट पार्ट आपके पास है स्टेटमेंट में two by three उसको किसके साथ मल्टीप्लाई करना है आपको, एक मिक्स फ्रैक्शन आपको गिवन है टू टू बाई थ्री। तो पहले पहले तो हम इसका मिक्स फ्रैक्शन सोल्व करेंगे। टू टू बाई थ्री को हम कन्वर्ट कर सकते हैं two multiply three plus two divide by three में। तो थ्री को जब टू थ्री टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास कितना आएगा यहाँ पर सिक्स प्लस टू और डिवाइड बाय थ्री, तो कितना बन जाएगा आपके पास ये एट डिवाइड बाय थ्री। तो ये इसका मिक्स फ्रैक्शन सोल्व करने के बाद इस पार्ट का सिर्फ ये पार्ट है, इसको सोल्व करके हमारे पास कितना आएगा एट बाई थ्री आएगा। तो अब हम जो सोल्यूशन देखेंगे इसका तो क्या आएगा टू बाई थ्री और multiply two, two by three आपके पास है, तो इसको मिक्स फ्रैक्शन हमने सोल्व किया वो क्या आ गया आपके पास two multiply eight by three. अब हमें क्या करना है इसके अंदर से टू को एट से मल्टीप्लाई करो तो कितना आएगा आपके पास सिक्सटीन, और थ्री को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे नाइन। तो अगर हम यहाँ तक भी क्वेश्चन करें तब भी ठीक है हमारे पास, फर्दर हम इसको डिवाइड करके अगर मिक्स फ्रैक्शन में करते हैं तब भी हमारे पास आंसर इसका सही है। यहाँ पर हमें तो वही काम करना है लोएस्ट फॉर्म के अंदर जब कन्वर्ट करना है कि फर्दर डिवीजन हमारे पास ना हो पाए, मीन्स इनके अंदर कोई भी कॉमन नंबर ना हो जो हमारे पास आंसर में होगा आपका। तो इसका सेकंड पार्ट जैसे आपको दिखाई दे रहा है two multiply seven by seven, two by seven multiply seven by nine आपके पास स्टेटमेंट है। तो हम क्या करेंगे टू को सेवन से मल्टीप्लाई और डिवाइड बाय में जो डिनोमिनेटर में वैल्यू है सेवन को नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे। अब न्यूमरेटर में और डिनोमिनेटर में एक वैल्यू सेम है आपके पास सेवन, तो हम इस सेवन से इस सेवन को कैंसिल आउट कर देते हैं, तो हमारे पास आंसर क्या बचेगा इसका टू बाई नाइन, ये इसका आंसर होगा। तो यहाँ पर आपके पास सभी पार्ट सेम इसी प्रोसेस से आपने सोल्व करने हैं। अगर न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर समथिंग कॉमन है तो उसको आप कैंसिल आउट करोगे और फर्दर आप उसका आंसर निकाल सकते हो आराम से। तो हमें याद रखना है क्वेश्चन को सोल्व करते वक्त सेकंड क्वेश्चन में रिड्यूस करना है लोएस्ट फॉर्म के अंदर, वो मैंने क्वेश्चन के स्टार्टिंग में आपको समझा दिया यहाँ से। तो क्वेश्चन नंबर सेकंड यहाँ कंप्लीट होता है आपका। अब हम क्वेश्चन नंबर थर्ड करेंगे। Question number third, question number third में क्या आपके पास मल्टीप्लाई दी फॉलोइंग फ्रैक्शंस। अब हमें इन फ्रैक्शंस को सोल्व करना है। इन फ्रैक्शन को सोल्व करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, two by five multiply five one by four आपके पास है। तो हम क्या करेंगे यहाँ पर, पहले तो मिक्स फ्रैक्शन को सोल्व करेंगे। फाइव वन बाई फोर जो आपके पास गिवन है, फाइव को फोर से multiply twenty plus one divide by four, तो कितना आ जाएगा आपके पास ये answer twenty one divide by four, जो आपको इसके फर्स्ट पार्ट में यहाँ पर दिखाई दे रहा है ये twenty one divide by four. अब हम न्यूमरेटर्स को मल्टीप्लाई करेंगे, two multiply twenty one divide by five multiply four. तो आपके पास ये देखो न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में एक नंबर ऐसा है जो दोनों सेम नंबर पे आएगा आपके पास। टू की टेबल में फोर आ सकता है, तो टू की टेबल में फोर कितने पे आएगा, जब हम टू से इसको कैंसिल आउट करेंगे कितना आएगा आपके पास ये टू पे आएगा आपके पास ये। फाइव को टू से मल्टीप्लाई करोगे twenty one divide by ten, तो यहाँ तक आ गया। आप फर्दर आप इसको डिवाइड करके मिक्स फ्रैक्शन के अंदर इसे सोल्व कर सकते हो। अब क्वेश्चन नंबर जो इसका सेकंड पार्ट है थर्ड का, उसमें क्या करना है आपको, पहले इसको रिड्यूस करना पड़ेगा, mix fraction sorry mix mix fraction को सोल्व करना पड़ेगा। सिक्स और फाइव को मल्टीप्लाई करके thirty, thirty plus two thirty two, यहाँ पर आपके पास आंसर आ जाएगा। ये आपके पास आंसर आएगा इसका थर्टी टू डिवाइड बाई फाइव। तो इसको फर्दर हम न्यूमरेटर को मल्टीप्लाई करेंगे, थर्टी टू मल्टीप्लाई सेवन और फाइव मल्टीप्लाई नाइन, तो इनकी वैल्यू आपके पास आ जाएगी two twenty four divide by forty five. इसको आप यहाँ तक भी रख सकते हो और फर्दर आप इसको डिवाइड भी कर सकते हो। सेम प्रोसेस आपने सारे क्वेश्चन के अंदर यही यूज करना है। इसके अलावा इसके अंदर और कोई कंसेप्ट यूज नहीं होगा आपके पास, सिर्फ आपको मिक्स फ्रैक्शन को सोल्व करना है, न्यूमरेटर की न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई, डिनोमिनेटर की डिनोमिनेटर से मल्टीप्लाई करनी है। अगर आपको दोनों नंबर में कुछ चीज़ कॉमन आ रही है, मीन्स एक ही टेबल पे वो जा रहे हैं, तो उनको कैंसिल आउट कर लो और उनको रिड्यूस कर लो मिक्स फ्रैक्शन के अंदर। सिर्फ ये प्रोसेस आप इसको इस क्वेश्चन के अंदर आपको फॉलो करनी है। क्वेश्चन नंबर थर्ड के सभी जो पार्ट मैंने करवाई वो तो करनी ही है, उसके बाद जो पार्ट है आपको खुद ट्राई करो। आपको ये स्क्रीन पे दिख भी रहे होंगे इनके आंसर्स, आप इन्हें पॉज करके वीडियो को देख सकते हैं आराम से। अब क्वेश्चन नंबर फोर्थ करते हैं हम इसका। अब क्वेश्चन नंबर फोर्थ सेम उसी प्रोसेस से है जैसे हमारे पास फर्स्ट क्वेश्चन था, फर्स्ट क्वेश्चन का फर्स्ट पार्ट। अब इसके अंदर हमें दो पार्ट के अंदर डिवाइड किया है क्वेश्चन को। तो पहले क्या कहा है, विच इज़ ग्रेटर, आपको ग्रेटर नंबर बताना है, ग्रेटर फ्रैक्शन बताना है आपको। फर्स्ट पार्ट आपके पास स्टेटमेंट में ये है, और का साइन और का और वर्ड लगा के आपको दो पार्ट में इसको डिवाइड कर दिया। अब एक पार्ट में क्या है, two by seven of three by four. अब हमने फर्स्ट क्वेश्चन में सीखा है कि ऑफ के प्लेस पे जब भी आएगा हमारे पास हम मल्टीप्लाई कर देंगे, तो two by seven multiply three by four, हमारे पास इसका आंसर क्या आएगा, टू और थ्री को करेंगे तो सिक्स और सेवन और फोर को करेंगे कितना आएगा, ट्वेंटी एट। तो आपके पास ये नंबर आ जाएगा। अब इसको फर्दर डिवाइड कर लो टू की टेबल पे, टू थ्री या सिक्स और ये फोर्टीन पे चले जाएगा, तो आपके पास ये कितना बनेगा, थ्री बाय में फोर्टीन। तो आपके पास इस जो फर्स्ट पार्ट आपके पास है, मैं इसका साइन चेंज कर रहा हूँ, जो आपके पास ये फर्स्ट पार्ट है, इस फर्स्ट पार्ट पार्ट का रिजल्ट आपके पास क्या आएगा, थ्री बाई फोर। तो इसको जब हम सोल्व करेंगे फर्स्ट को तो three by four, same process से हमें थ्री बाई फाइव और फाइव बाई एट निकालना है। अब आप ये देखो इसके अंदर से जब हमने इसको सोल्व किया थ्री बाई फाइव ऑफ, ऑफ की प्लेस पे हमें मल्टीप्लाई और फाइव बाई क्या आएगा आपके पास, ये एट आ जाएगा आपके पास। अब न्यूमरेटर के अंदर फाइव है, डिनोमिनेटर में फाइव है, फाइव से फाइव कैंसिल आउट, तो आपके पास कितना रिमेनिंग रह जाएगा, ये थ्री बाई कितना रह जाएगा आपके पास, ये थ्री बाई एट।
तो आपको अब यहाँ से यूज करना है क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में हम हमने दोनों फ्रैक्शंस को, दोनों पार्ट को यहाँ पर सोल्व कर लिया है। तो अब क्वेश्चन को करेंगे कैसे हम इसको कि टू बाई सेवन और थ्री बाई फोर, जब हमने इसको सोल्व किया कितना आया हमारे पास थ्री बाई फोर्टीन, और दूसरे पार्ट और है तो यहाँ पर कोमा लगा लो इसमें three by five of three by eight, तो कितना आया आपके पास ये थ्री बाई एट आ जाएगा आपके पास। अब हमारे को इसके अंदर से क्वेश्चन में बताना है कि इन दोनों में से कौन सा नंबर ग्रेटर है। जब भी हमारे पास न्यूमरेटर की वैल्यू सेम होगी, दो फ्रैक्शन आपके पास गिवन होंगे और न्यूमरेटर की वैल्यू आपके पास सेम होगी, तो हमें क्या चीज़ देखना है इसके अंदर, डिनोमिनेटर की वैल्यू देखनी है। जिस डिनोमिनेटर में वैल्यू स्मॉलर होगी वो वाला फ्रैक्शन आपके पास क्या हो जाएगा, ग्रेटर। ध्यान से सुनना कि जिस न्यूमरेटर, जिस फ्रैक्शन के अंदर डिनोमिनेटर की वैल्यू स्मॉलर होगी वो वाला फ्रैक्शन आपके पास क्या होगा, ग्रेटर होगा। ये आप कंसेप्ट सिक्स क्लास में भी सीख चुके हैं। अब इन दोनों में से कौन सा नंबर देखो, फोर्टीन, थ्री और ये थ्री दोनों सेम है आपके पास। अब हमें बताना है कि इन दोनों में से ग्रेटर कौन सा है। हमने फोर्टीन और एट इनमें से कौन सा ग्रेटर है, फोर्टीन ग्रेटर है, लेकिन ये ग्रेटर किसमें है, डिनोमिनेटर में ग्रेटर है। तो हमने क्या बोला कि जिसके अंदर डिनोमिनेटर की वैल्यू स्मॉलर होगी, स्मॉलर किसके अंदर है, इस पार्ट के अंदर स्मॉलर है, तो ये वाला पार्ट आपके पास क्या हो जाएगा, ग्रेटर हो जाएगा। तो आपको इसके अंदर सोल्यूशन में भी दिख रहा होगा three by four, three by fourteen और थ्री बाई एट आपके पास क्या है ये, इनमें से थ्री बाई एट क्या है, ग्रेटर है। थ्री बाई एट किससे आया हमारे पास, थ्री बाई फाइव और फाइव बाई एट से, तो ये वाला पार्ट आपके पास क्या हो जाएगा, ग्रेटर हो जाएगा यहाँ से। ऐसे इसका सेकंड पार्ट करना है आपको। सेकंड पार्ट में क्या करना है, one by two of six by seven, one by two of six by seven को जब आप सोल्व करोगे तो क्या होगा, one by two multiply six by seven, two की टेबल से थ्री पे, तो कितना आया आपके पास ये थ्री बाई सेवन। और फर्दर केस में सेकंड पार्ट में क्या आपके पास टू बाई थ्री, आपके पास क्या है इसके अंदर two by three multiply three by seven. अब थ्री से थ्री कैंसिल आउट, तो आपके पास कितना बचेगा टू बाई सेवन आपके पास रिमेनिंग रह जाएगा। तो अब हमें इन दोनों पार्टों में से ये बताना है कि जो ये पार्ट को सोल्व करके हमारे पास आए हैं थ्री बाई सेवन और टू बाई सेवन में से कौन सा नंबर हमारे पास ग्रेटर है। जो लास्ट क्वेश्चन हमने किया है इसी सो लास्ट पार्ट जो हमने इस क्वेश्चन का किया उसमें हमारे पास न्यूमरेटर की वैल्यू सेम थी और इसके अंदर हमारे पास क्या डिनोमिनेटर्स की वैल्यू सेम है हमारे पास। अगर डिनोमिनेटर की वैल्यू सेम होती है तो हमें पता है कि जो न्यूमरेटर हमारे पास ग्रेटर होगा वही वाला पार्ट हमारे पास क्या हो जाएगा, ग्रेटर। तो इसके अंदर हमें दिखाई दे रहा होगा कि थ्री और टू में से कौन सा ग्रेटर है, थ्री और टू में से, तो थ्री ग्रेटर आता है हमेशा इससे टू से, तो थ्री किसके, किस फ्रैक्शन के अंदर ग्रेटर, थ्री बाई सेवन में, तो फ्रैक्शन हमारे पास क्या हो जाएगा, थ्री बाई सेवन ग्रेटर हो जाएगा। तो इससे हमें क्या मिला कि one by two of one six by seven is greater. तो आपको ये प्रोसेस इसके अंदर फॉलो करना है क्वेश्चन को सोल्व करने के लिए। ये आपके पास फोर्थ क्वेश्चन था। तो I hope आपको ये अच्छे से समझ में आ गया होगा और क्वेश्चन को अच्छे से ट्राई करो।